एक्सेसाइज 48 का question number 2 यहां पे है तो 2 में यहां पे convert करने के लिए कह रहा है common fraction into decimal number यहां पे fraction दिया हुआ है और इसको decimal में बनाना है मतलब यहां one number में decimal दिया हुआ था और इसका fraction बनाना था यहां पे ठीक इसका उल्टा करना है जैसे कि इसको इस तरह से बनाना है और इसको जो है two number को इस तरह से बनाना तो आई हम लोग इसको solve करते हैं question number 2 में EFGH इसको यहां पे solve करते हैं तो 125 सबसे पहले इसको कर लेते हैं इसको देना है 125 से divide करना है सेवन डिवाइड तो हने वाला है नहीं तो इसको अम लोग को जगा रखना है जीरो पॉइंट लेना है एक जीरो मिलेगा फिर सी जीरो देना तो दूसरे जीरो मिलेगा ठीक है वह 700 हो गया अब यहां पे यहां पर हम लोग इस तरह से अंदाज लगा सकते हैं जीसे two will cutable हम और यहां पर 2 बच गिया है तो 5 तो 10 और 2 12 हो गया तो 1 बचा हुआ है 5 1 जा 5 और 6 हो गया 6 25 हो रहा है तो इससे ज्यादा नहीं जाएगा मतलब हम लोग 5 बार में चलते हैं 5 6 25 अब यहां पर 5 हो गया और यहां हो गया 9 तो 9 में से 27 यह खतम हो गया एक जीरो लगाएंगे तो कितना और है 12 चक बहत्तर तो 6 बार में संभावना है तो यहां पर हम लोग चेक कर लेते हैं 6 125 6 36 हो गया 0 तीन बचा हुआ है चेदना बारा तेरा चौदा पंदरा पांच वन बच गया और 6 वंजा 6 और 1 7 कितना बार में गया 6 बार में 6 बार में कंप्रेट लिए कट गया कि 7500 कर गया इसका प्लेगा अंसर केतना है इतना अंसर हो गया जीरो पॉइंट जीरो फिप्टी सिक्स आप लोगो में बतला दू आँ कि 7, 7 by 4 हो जागा तो यहाँ पे यह हो जागा 7 by 4 तो इसको डिवाइड करते हैं 4, 7 यहाँ पे कितना बार में जागा 4, 1 जा 4 कितना बच गिया, 3 अब पॉइंट लगाएंगे, यहाँ पे 0 हो गिया तो 4, 7 जा 28 होता है 7 बार में जागा, 28 कितना बच गिया, 2 कट गिया यह, फिर एक 0 आएगा और 4, 5 जा 20 तो यह कंप्लीट कट गिया यहाँ पे 171,75 1.75 यह इसका आंसर हो जागा यहाँ पे यह इसका आंसर हो गिया अब नेक्स लेते हैं तो इसको मल्टिप्लाइ करना पड़ेगा 25 15 से इसको मल्टिप्लाइ करते हैं 5,5 जा 125 और 25,1 जा 25 कितना हो गिया, 5 और यहाँ पे 5,27 हो गिया और यहाँ पे 3 हो गिया 3,75 में 1 प्लस हो गिया, तो 3,76 हो जाएगा इसको मिटाबते हैं इसका fraction हो जाएगा 3,76 by 25 इसको multiply करते हैं अदला दिवाइड करते हैं 25 से 376 तो यहां पे सबसे पहले तो वन बार में जागा 25 यहां पे 2 बची गया और यहां बची गया अब यहां पे 6 तो 25 फाइव जा 125 बची गया कितना गया यहां पे 1 बची गया अब यहां पॉइंट लगाते हैं तो 0 गया और फिर से एक 0 चाहिए तो यहां पर यहां पर हंडेड हो गया 25 फोर जा 100 कंप्रिट खतम हो गया इसका मतलब इसका आंसर कितना आ गया 15.04 यह इसका आंसर हो गया इसको भी हम लोग को यह करना पड़ेगा त सुला सुला का टेवलाम लोग पड़ सकते हैं फुरबा सुला मतलब इतना हो गया और उसके 9 लगाएंगे 9 8 कर देंगे तो 649 हो जागा यहां पे इसको मिटाते हैं यहां पे हो गया 6 कि 49 बाइफटी इसको डिवाइड करते हैं यहां पे है 40 से 649 अब यहां पे फोर क्रटा वालन लोग पड़ सकते हैं तो फरस्ट में जो है कितना ही बारा में जागा एक वार में जागा टू बार में 80 हो रहा है तो यहां पर तो फोर्टी ओगिया यहां पर टू हो गया अब यह ना आ जागा यहां पर तो कितना रहा है चरचक चोबिस चेक करते हैं जिरो चोबिस पर मतलब एक जीरो लगेगा तो छे बार में जाएगा 6 इतना जाएगा 9 बची यह कट गएगा अब यहां पर जीरो लडा लेंगे तो यहां पर पैपॉइंट टालना होगा रगलगा ग्ति होता है त्र से यह अ लगए और यहाँ पर फिर से यह तो बार पार में जागा होता है तो फॉक्पर 0000 तो 40 कितना बार में जाए 20 होता है 4, 5 जा 20 5 से जाएगा 20 का मतलब है कि यहां 20 लिखेंगा और एक 0 लगेगा और यह पुरी तरह से कट जाएगा इतना मतलब इसका अंसर इतना हो जाएगा यहां पे 16.225 यह इसका अंसर हो जाएगा यहां पे यह कंप्लेट हो गया